सो हरे कृष्णा ट्रेडर्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बहुत ज़्यादा डीपली नॉलेज देने वाला हूँ। बहुत कुछ आज आपको इस वीडियो में सीखने को मिलने वाला। आपको पता चलेगा कि कैसे कैंडल को रीड करते हैं, कैसे एक एक कैंडल के पीछे का साइकोलॉजी को समझना है, उन्हें कैसे रीड करना और फिर कैसे ट्रेड करना है। आज सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये जो चार्ट मैंने खोला हुआ है ये यूरो यूएसडी का चार्ट है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे यूरो यूएसडी का चार्ट खोल के रखा है। मैं अब क्या करूँगा, यहाँ तक मार्केट बन चुका है तो इसके आगे मैं एक एक कैंडल को रीड करूँगा और, और आपके सामने कैंडल को प्रेडिक्ट करूंगा और लाइव यहाँ पे मैं कैंडल को रीड करते हुए प्रेडिक्ट करूंगा, जिससे आपको ही पता चलेगा कि कैसे कैंडल को रीड किया जाता है और उनके साइकोलॉजी को समझा जाता है। तो पूरा वीडियो को जरूर देखना, बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है इस वीडियो में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप ट्रेडिंग में नए हो और आप इस बात में कंफ्यूज हो कि आपको किस ब्रोकर में ट्रेड करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे ब्रोकर्स हैं मार्केट में binary option trading के लिए, तो मेरा जो पर्सनल फेवरेट ब्रोकर है वो है quotex, क्योंकि मैं और भी कई सारे ब्रोकर यूज़ कर रखा हूँ, तो मुझे सबसे अच्छा quotex ही लगता है, क्योंकि मुझे इसका विड्रॉल सिस्टम पसंद है, क्योंकि आप इसमें से अनलिमिटेड विड्रॉल ले सकते हो और इसका विड्रॉल बहुत आसानी से आ जाता है, बहुत जल्दी ये विड्रॉल भी दे देता है, तो इसलिए मुझे quotex पसंद है। तो आप quotex पे ट्रेडिंग कर सकते हो। तो अगर आपका quotex पे लिंक नहीं है तो आपको डिस्क्रिप्शन में quotex का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप वहां पे साइन अप करके अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। और अगर आप ट्रेडर बनना चाहते हो, ट्रेडिंग को बिल्कुल अच्छे से सीखना चाहते हो, एक प्रोफेशनली ट्रेडिंग को लेना चाहते हो, मतलब full deeply price action knowledge लेना चाहते हो, मेरी तरह के कैंडल को सीखना चाहते हो, तो जो नीचे दो नंबर दिए गए उनमें से आप किसी भी नंबर पे हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको फुल जीरो से बेसिक से एडवांस लेवल तक फुल ट्रेडिंग सिखाएंगे, वो भी अपने गाइडेंस में रखकर, कोई रिकॉर्डेड सेशन नहीं देंगे, लाइव क्लास देंगे, आपसे प्रैक्टिस करवाएंगे और अपने गाइडेंस में रख के आपको ट्रेडिंग सिखाएंगे। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाल दिया है जिसमें हमने अपने कोर्स के फुल टॉपिक्स को बता रखा है, तो आप वो वीडियो को जरूर देख सकते हो, वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले देखो, जब भी हम मार्केट में आते हैं तो मार्केट में सबसे पहले स्ट्रक्चर को देखा जाता है। देखो स्ट्रक्चर क्या होता है, structure is like a base of the market. ये आपको मार्केट का डायरेक्शन को बताता है, ठीक है। बिना स्ट्रक्चर के नॉलेज से आप कुछ नहीं कर सकते हो, क्योंकि स्ट्रक्चर ही बताता है कि मार्केट मूव कैसे कर रही है और उस मूवमेंट के अकॉर्डिंग ही हम लोग आगे कुछ लॉजिक लगाते हैं, फिर कैंडल को रीड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सिंपल सा स्ट्रक्चर मुझे दिख रहा है लोअर लो लोअर हाई का, ठीक है, lower low lower high, lower low lower high, ठीक है। अब यहाँ से ऐसे लोअर लो बना, तो देखो मार्केट ऐसे लोअर लो लोअर हाई बना रहा है, लोअर लो लोअर हाई बनाया, अगेन यहाँ से लोअर लो। तो अब मेरा एक्सपेक्टेशन है कि यहाँ से अगेन लोअर हाई आना चाहिए। और ये लोअर हाई कहाँ तक आएगा, लोअर हाई का देखो टारगेट होता है, एक होता है इसका सेंटर लाइन, एक होता है ये लास्ट लोअर लो पॉइंट, ये सब कुछ कुछ लोअर हाई का टारगेट होता है। डीपली हम लोग अपने Advance price action course में ये सब बताते हैं। टारगेट में हमारा एक क्लास ही है, बहुत ही ज़्यादा डीप क्लास है, तो आपको उसमें एक एक चीज़ बताया जाता है कि ये लोअर लो कहाँ तक जाता है, लोअर हाई कहाँ तक जा सकता है, तो ये सब जानना बहुत ज़रूरी है हमें, ठीक है।
तो अब यहाँ से लोअर हाई बन रहा है तो लोअर लो बन चुका है, यहाँ से चांसेस है लोअर हाई बनने का। अब देखो लोअर हाई बनने का चांसेस क्यों है, क्योंकि देखो यहाँ पे क्या हुआ है, सेलर यहाँ पे ऑलरेडी वीक हो चुके हैं। वीक होने के बाद यहाँ पे बायर्स आ रहे हैं, यानी कि सेलर अब इससे ज़्यादा नीचे नहीं जाना चाहते हैं और यहाँ से बायर मार्केट को ऊपर ले जाना चाहते हैं, ठीक है। इसलिए चांसेस है कि मार्केट अब यहाँ से ऊपर जाएगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं यहाँ पे ट्रेड करूंगा, मुझे एक कंफर्मेशन और चाहिए तब मैं ट्रेड करूंगा, क्योंकि ये माइनर वेव है, ये लोअर हाई, जैसे ये लोअर लो हुआ, ये लोअर हाई हुआ, तो ये छोटा वेव है। तो इस वेव में आपको अगर ट्रेड करना है तो बहुत ही सोच समझ के कंटिन्यूएशन की ट्रेड करनी पड़ती है, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट कल क्या बन रहा है। मैं तो यहाँ पे वेट करूंगा, कोई मुझे यहाँ पे ट्रेड नहीं कुछ नजर आ रहा है, तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं, ठीक है। लेकिन ज़्यादा चांसेस है यहाँ पे ग्रीन कैंडल का आने का, लेकिन मैं यहाँ पे ट्रेड नहीं करूंगा। ओके, तो यहाँ पे ग्रीन कैंडल आया, लेकिन ये जो ग्रीन कैंडल आए हैं वो खुद से वीक हो गए और अपने हाई को भी ब्रेक नहीं कर पाए, और इसने एक काफ़ी नीचे तक लो बनाया है। अब ये लो मुझे क्या बता रहा है, ये लो मुझे बता रहा है सेलर्स के इंटरेस्ट को, क्योंकि ये जो लो बनाया, ये लो कैसे बना होगा, ये लो कैसे बना, पहले ये कैंडल ऐसे नीचे गया होगा, फिर बाद में ऊपर जाके ऐसे ग्रीन कैंडल बना। तो ये नीचे कौन ले गया, इसको सेलर ले गए, तो यहाँ पे सेलर आए थे, ठीक है, और प्लस ग्रीन का ऐसे वीक हो जाना, ठीक है। और यहाँ पे एक, यहाँ पे टारगेट भी है लोअर हाई का, तो चांसेस है लोअर हाई अब यहाँ से ही अगेन लोअर लो भी जा सकता है, कुछ भी हो सकता है मार्केट में, क्योंकि इसको अगर मार्केट को और ऊपर जाना होता तो और ऊपर जाते हैं स्ट्रांग होकर, इतना वीक कैंडल क्यों आया। तो यहाँ पे मार्केट ने मुझे अब कंफ्यूज कर दिया है, तो मैं यहाँ पे अब वेट करूंगा, ठीक है, कि यहाँ पे अब क्या करता है मार्केट। तो यहाँ पे अब सेलर आ रहे हैं, तो अब यहाँ पे देखो एक सेलर का स्ट्रॉन्ग कैंडल आया, वो भी बायर्स के वीकनेस के बाद। तो अब यहाँ पे सेलर का एक स्ट्रॉन्ग कैंडल आया, वो भी बायर्स के वीकनेस के बाद, और ये सेलर कैंडल अपने टारगेट से आ रहा है, यहाँ पे लोअर हाई का टारगेट है। मुझे कैसे पता, ये सब टारगेट वाले क्लास में हम लोग सबको सिखाते हैं। देखो टारगेट समझना बहुत जरूरी है कि अगर आपको ये नहीं पता कि मार्केट कहाँ तक जाएगा तो आप कैसे ट्रेडिंग कर सकते हो। आपको सबसे पहले तो स्ट्रक्चर का नॉलेज होना चाहिए कि मार्केट मूव कैसे करती है। अब मार्केट मूवमेंट के बारे में आपको समझ आ गया तो आपको ये पता होना चाहिए कि मूव करने के बाद मार्केट जाएगी कहाँ तक। तो ये सब चीज़ का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप सीखना चाहते हो डिटेल में फुल ट्रेडिंग तो नीचे नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। देखो हमने पढ़ाना केवल तीन मंथ पहले स्टार्ट किया था और केवल तीन मंथ के अंदर आज हमारे कितने स्टूडेंट्स के रिजल्ट आ रहे हैं वो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन करके देख सकते हो। telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखो अगर आपको ट्रेडर बनना है तो ट्रेडिंग आपको सीखना ही पड़ेगा, क्योंकि बिना सीखे आप नहीं कर सकते हो। क्योंकि कई लोग ऐसे हैं जो जो मुझे पता चलता है लोगों के बारे में कि लोग सोचते हैं कि पहले मैं ट्रेडिंग से कमा लेता हूँ फिर मैं कोर्स ज्वाइन करूँगा। मतलब इससे ज़्यादा अजीब बात मैंने आज तक नहीं सुना, क्योंकि आपने कभी ऐसा किया कि पहले मैं कुछ, अगर किसी को मान लो डॉक्टर बनना है तो क्या क्या वो ऐसा करता है कि पहले मैं कुछ मरीज का इलाज कर लेता हूँ, इलाज करने से पैसा आ जाएगा, फिर मैं डॉक्टर के कॉलेज में एडमिशन ले लूँगा। या फिर अगर किसी को इंजीनियर बनना है तो पहले मैं इंजीनियर का जॉब ले लेता हूँ, जॉब करके कुछ पैसे कमा लेता हूँ, फिर मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लूँगा। ऐसा थोड़ी होता। अगर आपको ट्रेडर बनना है तो पहले सीखना पड़ेगा, फिर आपको ट्रेडिंग करना पड़ेगा। और सीखना भी कैसे, केवल आप रिकॉर्डेड कोर्स देकर ट्रेडर नहीं बन सकते हो। telegram channel पे बहुत सारे रिकॉर्डेड कोर्स मिल जाएंगे, लोग, लोग बेच रहे हैं सौ सौ रुपये में, एक दूसरे का लीक कर रहे हैं कोर्स को, रिकॉर्डेड कोर्स। पहली बार जो रिकॉर्डेड कोर्स बेच रहे हैं वो तो एक तरह से आपके साथ गलत कर रहे हैं। अगर वो रिकॉर्डेड दे भी रहे तो उनको बोलो कि आप मुझे गाइडेंस दो, क्योंकि बिना गाइडेंस का सिर्फ वीडियो देख लेने से आप ट्रेडर नहीं बन जाओगे, आपको टीचर की गाइडेंस चाहिए, ठीक है। अगर कोई लाइव क्लास नहीं दे रहा, रिकॉर्डिंग ही दे रहा तो कोई बात नहीं, लेकिन उनको बोलो रिकॉर्डेड के साथ मुझे गाइडेंस चाहिए, मेरे एक एक डाउट सॉल्व होने चाहिए, मुझसे प्रैक्टिस करवाइए, तब जाके आप ट्रेडर बनते हो। तो वही है, हमारा इसमें बहुत टाइम जाता है कि हम लोग गाइडेंस देते हैं, कैसे देते हैं वो सब कुछ मैंने हमारे वीडियो में बता रखा है, जिसमें मैंने हमारे एडवांस कोर्स का फुल टॉपिक्स बताया है। उसमें मैंने सब कुछ, उसमें मैंने सारा कुछ ट्रांसपेरेंट कर दिया कि हमारे कोर्स के टॉपिक्स क्या होंगे, कैसे हम लोग गाइड करते हैं अपने एक एक स्टूडेंट को, वो सब कुछ मैंने दिखा रखा है। तो वो वीडियो आप लोग देख सकते हो, मैं कमेंट में वो वीडियो दे दूंगा और अपने डिस्क्रिप्शन में भी आपको वीडियो मिल जाएगी, उस वीडियो को जरूर देखना आप लोग, ठीक है। तो अगर ट्रेडर बनना चाहते हो तो सीखो, उसके बाद कमाओ, ठीक है। तो देखो यहाँ से ऐसे बन रहा था, ऐसे लोअर लो, लोअर लो, ये बना लोअर हाई। अब लोअर हाई अपने टारगेट तक पहुंच गया। अब क्या हुआ, यहाँ से जाएगा अगेन लोअर लो बनने का चांसेस, क्योंकि यहाँ पे एक टारगेट है, ठीक है, यहाँ पे एक टारगेट है, ठीक है। वहां पे ही बायर ने अपना एक वीकनेस दिखाया और फिर वहां से मुझे एक मिल रहा है सेलर का इनगल्फिंग, ठीक है, का स्ट्रॉन्ग सेलर कैंडल आया इनगल्फिंग करके, ठीक है। और यहाँ पे एक पॉइंट और है कि इस सेलर ने न्यू हाई नहीं बनाया, स्विंग हाई नहीं बनाया, यानी कि यहाँ पे बायर इंटरेस्टेड है भी नहीं, क्योंकि देखो ये जो कैंडल आया है, अब थोड़ा मैं आपको डीपली थोड़ा एडवांस लेवल में बताता हूँ, इसको आप समझने की कोशिश करना, ठीक है। बाकी मैं हर एक चीज़ तो वीडियो में नहीं बता पाता क्योंकि वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उसके लिए आपको प्रॉपर गाइडेंस चाहिए, क्योंकि मैं अगर यहाँ पे हर एक चीज़ बता दूंगा तो आपको समझ में ही नहीं आएगा, आप कुछ और समझ बैठोगे। बट फिर भी मैं पूरा कोशिश करता हूँ कि आपको समझ आए। इस बायर कैंडल में बायर ने इस प्राइस तक ट्राई किया था, ठीक है, इसको आप अच्छे से समझना, इस प्राइस तक ट्राई किया था। और सेलर कैंडल में जो बायर आए उन्होंने इससे ऊपर ट्राई ही नहीं किया, यानी कि सेलर ने स्विंग हाई बनाया ही नहीं, यानी कि बायर्स तो ऑलरेडी इंटरेस्टेड नहीं है मार्केट में, प्लस बायर का वीकनेस भी दिख गया, प्लस लोअर हाई अपने टारगेट तक भी जा, टारगेट तक भी जा चुके हैं, और प्लस मेरा चांसेस भी यहाँ से लोअर लो बनने का, और प्लस वहां से सेलर का एक स्ट्रॉन्ग कैंडल भी आ रहा है, तो सारा लॉजिक कह रहा है कि यहाँ से मार्केट को डाउन जाना चाहिए। तो मैं नेक्स्ट पे डाउन की ट्रेड लूंगा, लेकिन मैं हल्का सा ऊपर मार्जिन ऑफ सेफ्टी ले लूंगा, हल्का सा ऊपर जाने पे ले लूंगा, वैसे तो यहाँ पे रेड ही आएगा, लेकिन हल्का सा मार्जिन ऑफ सेफ्टी मैं क्यों लूंगा, क्योंकि एक इनगल्फिंग के बाद आपको हल्का सा मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेना चाहिए, क्योंकि छोटा मोटा कैंडल आ जाता है। तो एक इनगल्फिंग जब भी मिले तो इनगल्फिंग का थोड़ा बहुत आप मार्जिन ऑफ सेफ्टी ले लिया कीजिए, ठीक है। तो देखते हैं नेक्स्ट कैंडल। तो यहाँ पे काफ़ी बड़ा सा रेड कैंडल बना और हमारा यहाँ पे ट्रेड विन हुआ, ठीक है।
तो अब यहाँ पे सेलर ने इस लेवल को ब्रेक किया है, ठीक है, इस वाले सपोर्ट लेवल को, इस लेवल को ब्रेक किया, ये पूरा जोन है, ठीक है। तो इस लेवल को इसने ब्रेक किया। नेक्स्ट पे डाउन की ट्रेड कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास स्विंग हाई नहीं है। पहला पॉजिटिव पॉइंट, बायर इंटरेस्टेड नहीं है, प्लस बायर काफी वीक है, प्लस सेलर ने अपना बॉडी इंक्रीज करके लेवल को ब्रेक किया है, और प्लस हमारा स्ट्रक्चर भी है लोअर लो लोअर हाई और यहाँ से लोअर लो बनने का। तो सारा पॉजिटिव पॉइंट हमारे साथ है, ये लोअर लो लोअर हाई और ऐसे नीचे आना है लोअर लो, सारा पॉजिटिव पॉइंट हमारे साथ है। तो हम लोग यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी के साथ ट्रेड करना है इस लेवल के ऊपर जाने पे, ठीक है। लेकिन अब मैं यहाँ पे आपको एक बहुत ही अच्छा पॉइंट बताने वाला हूँ, एक नया लर्निंग देने वाला हूँ। इस कैंडल ने देखो लेवल को ब्रेक किया है, ये देखो ये पूरा एक जोन यहाँ पे लगेगा, ठीक है, जोन। अब, अब यहाँ पे देखोगे तो गैप काफ़ी ज़्यादा हो गया। अगर आप इतना ज़्यादा ऊपर जाने पे, लेवल के ऊपर जाने पे ट्रेड लोगे तो अब यहाँ पे गड़बड़ है। अगर ये कैंडल इतना ज़्यादा गैप नहीं होता तब आप लेवल के ब्रेक होने पे ट्रेड कर सकते हो, वो भी तब करना जब स्विंग हाई नहीं हो, जब यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे स्विंग हाई नहीं है, स्विंग हाई नहीं हो प्लस बॉडी इंक्रीज करके ब्रेक करे और प्लस अपोजिट रूप वीक हो जाए, तब हम लोग बिल्कुल ट्रेड कर सकते हैं लेवल के ब्रेक होने पे भी, वो भी स्ट्रक्चर के साथ। लेकिन यहाँ पे एक निगेटिव पॉइंट क्या है, इस कैंडल ने जो लेवल को ब्रेक किया है, अब यहाँ पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेंगे तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा बड़ा मार्जिन ऑफ सेफ्टी हो रहा है। अगर यहाँ तक कैंडल यहाँ तक होता या फिर यहाँ तक होता तो तब हम लोग मार्जिन ऑफ सेफ्टी ले सकते थे, लेकिन यहाँ पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी बहुत बड़ा हो गया है, तो ऐसे केस में आप अवॉइड कर दो, ठीक है। तो देखो इसे कहते हैं प्रॉपर नॉलेज, एक एक चीज़ को समझना। अगर आप कोई ऐसा कोर्स खरीदे हो आज तक जिसमें केवल आपको कुछ पैटर्न सिखा दिया है, पता नहीं क्या क्या पैटर्न होता है, morning star, evening star, double crow, triple crow, और कुछ एस एन आर लगाना सिखा दिए, ट्रेड लाइन लगाना सिखा दिया, वो भी रिकॉर्डेड कोर्स बना के आपको बेच दिए, तो सिंपल है आपके साथ स्कैम हुआ है, क्योंकि उसने आपको ट्रेडिंग सिखाया ही नहीं, उसने बस आपका पैसा लिया और आपको कुछ भी सिखा दिया। भाई अगर आप पैटर्न सीखने के लिए ही कोर्स ज्वाइन किए थे तो पैटर्न तो पूरा नेट पे अपलोडेड है, आप उस पैटर्न सीखने के लिए उसके कोर्स को ज्वाइन किए थे और उसने आपको गाइडेंस भी नहीं दिया, सपोर्ट भी नहीं दिया, बस एस एन आर लगाना सिखा दिया, ट्रेड लाइन लगाना सिखा दिया, दो चार पैटर्न रटवा दिए और इसके लिए आपने उसे अमाउंट पे कर दिया। और आपके साथ स्कैम इसलिए होता है क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि नॉलेज होता क्या है। आपको लगता है कि एस एन आर ही सब कुछ है, पैटर्न ही सब कुछ है, इंडिकेटर ही सब कुछ है। तो अगर आपको यही जानना है बस कि रियल नॉलेज किसको कहते हैं, तो आप हमारे उस वीडियो को देख सकते हो जिसमें मैंने हमारे कोर्स के फुल एक एक टॉपिक को बताया है। उसमें आपको पता चला कि कितना कुछ ट्रेडिंग में सीखना पड़ता है। मैंने मैंने सोलह अलग अलग टॉपिक उसमें बताया कि जो हम लोग पढ़ाते हैं अपने कोर्स में, उसको देख लेना। अगर आपको सीखना नहीं है, ट्रेडिंग कुछ नहीं करना है, हमसे नहीं सीखना है, तो वहाँ से उस वीडियो को देखने के बाद आपको इतना आइडिया हो जाएगा कि रियल नॉलेज कहते किसको है। तो उसके बाद आप किसी और से स्कैम नहीं होगे, क्योंकि अब आपको आइडिया हो गया कि कितना कुछ है ट्रेडिंग में सीखने के लिए। तो इसके बाद कोई और आपके साथ स्कैम नहीं कर पाएगा। उस वीडियो को जरूर देखो। और ट्रेडर बनना है तो कोर्स को ज्वाइन करो, दो मंथ का गारंटी लेता हूँ, आपको ट्रेडर बना के छोड़ेंगे। बस शर्त इतना है कि मुझे आपके तरफ से भी प्रॉपर कमिटमेंट चाहिए, क्योंकि हम लोग प्रॉपर कमिट होते हैं स्टूडेंट के लिए। तो मैं चाहता हूँ स्टूडेंट भी प्रॉपर कमिट रहे हमारे साथ, जो मैं बोलूँ उसको आप फॉलो करें, आपको रिजल्ट डेफिनेटली मिलेगा। तो मैं यहाँ पे वेट करूँगा, क्योंकि यहाँ पे इसने जो लेवल को ब्रेक तो किया है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गैप हो गया, तो यहाँ पे मैं वेट करूँगा, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे कौन सा कैंडल बन रहा है। तो यहाँ पे देखो ग्रीन कैंडल बना, लेकिन यहाँ पे देखो इस लेवल के नीचे ही क्लोज हुआ, लेकिन यहाँ पे मुझे मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेना नहीं था क्योंकि बहुत ज़्यादा गैप हो गया था, ठीक है। अब यहाँ से अब मेरे पास कोई आइडिया नहीं यहाँ पे क्या बनेगा। अब नेक्स्ट पे देखो फिर से अगेन ग्रीन कैंडल बन गया, क्योंकि मैं स्टॉप करना भूल गया और यहाँ पे कैंडल आ गया, ठीक है। नेक्स्ट पास हम लोग ट्रेड नहीं लेते क्योंकि कोई भी लॉजिक नहीं है हमारे पास, ठीक है। तो आगे देखते हैं। अब देखो, अभी देखो स्ट्रक्चर, अब अगेन हम लोग स्ट्रक्चर देखते हैं अभी कौन सा स्ट्रक्चर चल रहा है। स्ट्रक्चर चल रहा है lower low, lower high, lower low, फिर से अगेन ये लोअर हाई बना दिया। लोअर हाई का यहाँ पे टारगेट भी है, तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ से अगेन लोअर लो बनने जाना चाहिए। मेरा स्ट्रक्चर यही कह रहा है। अब यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, अभी फिलहाल मार्केट जो दिखा रहा है मैं उसको रीड कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखते हैं आगे क्या होता है। तो यहाँ पे एक वीक रेड कैंडल आया है, और ये रेड कैंडल को ऐसे नहीं आया है, ये रेड कैंडल देखोगे तो इसको अच्छे समझना, यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त बात बताने वाला हूँ। ये रेड कैंडल हाई बना करके आया है, और प्लस ये रेड कैंडल काफ़ी वीक है, खुद से देखो काफ़ी वीक है, प्लस इस रेड कैंडल को बायर से देखो काफ़ी वीक है। ये कैसे खुद से कंपेयर करना, बायर से कंपेयर करना, डीपली बताते हैं हम लोग अपने पावर के क्लास में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है पावर का क्लास, बहुत कुछ सिखाते हैं हम लोग आपको, सब कुछ सिखाते हैं, आपको प्रॉपर ट्रेडर ही बना देते हैं। तो देखो इसने स्विंग हाई बना के खुद को वीक किया, तो ये रेड कैंडल क्या कहना चाह रहा है? पहले ये जो हाई बना, ये हाई कैसे बना? सिंपल सा बात है, ये कैंडल पहले ऊपर गया होगा और फिर लास्ट में ये नीचे आया तब जाके हाई बना। तो ऊपर कौन ले गया इसको? बायर्स ले गए। तो सिंपल सा ये हाई मुझे बायर्स के इंटरेस्ट को दिखा रहा है।
यानी कि बायर इंटरेस्टेड है। चलो पहला बायर्स का इंटरेस्ट है, बायर यहाँ पे इंटरेस्टेड है। दूसरा सेलर का यहाँ पे वीक हो जाना, तो ये मुझे दिखा रहा है कि सेलर इंटरेस्टेड नहीं है। सेलर चाहते बायर तुम मार्केट को और ऊपर ले जाओ, और ये हाई ऑलरेडी दिखा रहा है कि बायर्स इंटरेस्टेड है और सेलर का वीक दिखा रहा है, और सेलर का वीकनेस दिखा रहा है कि सेलर इंटरेस्टेड नहीं है, सेलर चाहते हैं बायर ऊपर ले जाए। तो यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, मार्केट टोटली चाहता है फेवर है ऊपर जाने में, लेकिन अभी मैं ट्रेड नहीं करूंगा क्योंकि ये माइनर वेव है, माइनर वेव में फुल कंफर्मेशन चाहिए। तो अगर बायर को एक्चुअली में ऊपर जाना होगा तो नेक्स्ट पे इजीली बायर कैंडल आएंगे अगर बायर इंटरेस्टेड होंगे तो। और अगर यहाँ पे बायर नहीं आए तो समझ लेना बायर से अब कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि इससे अच्छा मौका बायर्स को नहीं मिल सकता है ऊपर जाने के लिए। तो देखते हैं नेक्स्ट पे क्या होता है। ओके, वेरी बहुत ही जबरदस्त, यहाँ पे बायर तो नहीं आए लेकिन सेलर उल्टा आ गए हैं और हाई बना करके आए, लेकिन यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सेलर प्रेशर दिख रहा है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चनिंग करो और ये ऐसे देखो कैसे मार्केट रीड किया जाता है, इस तरीके से किया जाता है। अब यहाँ पे देखो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आज इस वीडियो में। सेलर यहाँ पे वीक हुए, मैंने क्या कहा था अगर बायर को आना है तो यहीं पे आना है, लेकिन बायर इतना अच्छा मौका गवा दिए, उल्टा बायर के जगह सेलर स्ट्रॉन्ग होकर के आ रहे हैं। तो सिंपली हम कह सकते हैं बायर फेल हो गए मार्केट में आने के लिए, उल्टा सेलर स्ट्रॉन्ग होकर के आ रहे हैं, तो सिंपली अब मार्केट नीचे जाएगा। और प्लस स्ट्रक्चर भी है lower low lower high lower low lower high, तो मार्केट को अगेन लोअर लो बनाने जाना, स्ट्रक्चर भी हमारे साथ है, सेलर भी स्ट्रॉन्ग होकर के आ रहे हैं। तो नेक्स्ट पे मैं डाउन की ट्रेड करूंगा, लेकिन मैं यहाँ पे हल्का सा मार्जिन ऑफ सेफ्टी लूंगा इसके वीक के ऊपर जाने पे। इसके वीक के ऊपर जाने पे मैं क्यों ट्रेड करूंगा, क्योंकि सेलर अभी भी बायर से वीक है, लेकिन हमारा स्ट्रक्चर सब कुछ कह रहा है डाउन के लिए और बायर यहाँ पे फेल हो गया आने में, तो मार्केट जाएगी तो नीचे ही, लेकिन मैं यहाँ पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी के साथ ट्रेड करूंगा, ठीक है। तो मैं हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट पे क्या होता है हमारा रिजल्ट। ओके, तो देखो मार्जिन ऑफ सेफ्टी से हम लोग यहाँ पे देखो ग्रीन कैंडल है, लेकिन मैंने क्या कहा था मैं इसके वीक के ऊपर जाने पे ट्रेड करूंगा और ये मार्जिन ऑफ सेफ्टी से हमारी ये ट्रेड विन हुई। तो इसको कहते हैं रियल नॉलेज। देखो मैंने ऐसे ही तुक्का मार्जिन ऑफ सेफ्टी नहीं लिया, मुझे पता था यहाँ पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेना जरूरी है क्योंकि सेलर अभी भी बायर से वीक है, बायर्स ने अभी तक अपना वीकनेस नहीं दिखाया है, तो हो सकता है बायर अभी अपना वीकनेस दिखाने के लिए आ जाए। अब देखो अब ये बायर जैसे ही अपना वीकनेस दिखाया तो ये ग्रीन सिग्नल है कि अब भाई तुम इजीली लोअर लो बनाने जाओ, ये ग्रीन सिग्नल है। अब यहाँ पे ये स्विंग लो बनाया, अपर इस बायर ने स्विंग लो, इसका स्विंग लो, यहाँ पे देखो इस बायर कैंडल ने स्विंग लो बनाया है।
इसका स्विंग लो मुझे कंफर्म करा कि मार, ये चाहता है मार्केट नीचे जाए। मेरा स्ट्रक्चर बन रहा है lower low lower high lower low lower high structure करा है मार्केट नीचे आएगी लोअर लो। प्लस बायर का वीकनेस होना यानी कि बायर आप खुद चाहते हैं सेलर तुम नीचे जाओ। बायर ने अपना वीकनेस इसलिए दिखाया क्योंकि देखो जब तक बायर स्ट्रांग थे सेलर आसानी से नीचे नहीं जा पाते, इसलिए बायर ने अपना वीकनेस दिखाया कि सेलर अब तुम यहाँ से आसानी से नीचे जाओ। तो नेक्स्ट पे मैं इजीली डाउन की ट्रेड करूंगा, ठीक है। तो देखते हैं नेक्स्ट पे क्या होता है। और यहाँ पे हमारी ये ट्रेड विन हुई। नेक्स्ट पे आई हमारी रेड ट्रेड, रेड कैंडल, ठीक है। तो ऐसे आपको एक एक कैंडल को रीड करना है। अब यहाँ पे देखो सपोर्ट लेवल और एग्जैक्ट ये सपोर्ट लेवल पे क्लोज दे रहा है, ठीक है। यहाँ पे एग्जैक्ट सपोर्ट लेवल है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सपोर्ट लेवल है तो ऐसा नहीं कि आपकी ट्रेड कर देना। मैं आपको एक बात बताता हूँ, जो भी एस एन आर ये सब सिखा रहे हैं मैं उनको ही बोलना चाहूँगा, और जो भी एस एन आर ये सब सीख रहे हैं मैं उनसे ही बोलना चाहता हूँ। अगर आप केवल एस एन आर पे ट्रेडिंग करते हो तो क्या आपको पता है एस एन आर कब टूटेगा या एस एन आर से कब रिवर्स होगा? अगर आपको ये नहीं पता कि एस एन आर कब टूटेगा या फिर एस एन आर से कब रिवर्स होगा तो आप किस बेसिस पे ट्रेड कर रहे हो? अगर आप एस एन आर पे ट्रेड कर रहे हो तो कम से कम आपको इतना तो पता होना चाहिए कि एस एन आर कब टूटने वाला है, क्योंकि एस एन आर से हमेशा तो मार्केट रिवर्स नहीं होता, एस एन आर टूट भी तो जाता है। तो आप यानी कि अंधेरे में तीर चला रहे हो, अगर रिवर्स हो गया तो हो गया, नहीं टूट गया तो लॉस। ये वैसा ही बात हो गया कि मैं आपको ड्राइविंग सीट पे मैंने आपको बैठा दिया, लेकिन मैंने आपको यही नहीं बताया कि ब्रेक कैसे लगेगा। तो अगर आप एस एन आर पे भी ट्रेड करते हो तो अच्छे से सीखो कि एस एन आर पे भी कैसे ट्रेड होता है। वहाँ पे structure, power, swing low, swing high देखना पड़ता है। अब जैसे कि देखो यहाँ पे मेरा स्ट्रक्चर क्या कह रहा है, lower low, lower high, lower low, lower high. Structure simple कह रहा है कि मार्केट यहाँ से लोअर लो बनाने जाएगी, अकॉर्डिंग टू स्ट्रक्चर ये एस एन आर इजीली टूट सकता है। लेकिन अगर जो केवल एस एन आर ट्रेडर वो देखेंगे अरे भाई एस एन आर है, सपोर्ट है, अब की ट्रेड कर दो, यहाँ पे आ भी सकते हैं ग्रीन कैंडल, लेकिन काफी चांसेस है ये टूट भी सकता है। तो ऐसे एस एन आर पे ट्रेड नहीं करना है। तो ये सब सीखना पड़ता है, अच्छे से मार्केट को सीखो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे वेट करूंगा, ऐसा नहीं कि मैं बस एस एन आर देखा मैंने यहाँ पे ट्रेड कर दी, मैं बिल्कुल नहीं। और प्लस यहाँ पे बायर भी वीक हो चुके हैं तो बहुत कम चांस है कि यहाँ से रिवर्स हो सकता है, तो मैं यहाँ पे वेट करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप देख सकते हो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल आया और ये एस एन आर कितना ईजिली वीक हो, ब्रेक हो गया। इसको कहते हैं रियल नॉलेज। अब देखो जो ट्रेड कर रहे हैं कभी एस एन आर पे इंडिकेटर पे, वो लोग पैसा है उनके पास, वो double step martingale, triple step, चार स्टेप मार्टिंगल करके विन कर लेते हैं। लेकिन आप कैसे करोगे, आप कैसे वो मनी मैनेजमेंट करोगे?
आपसे नहीं होगा। ओके, मैंने यहाँ पे स्टॉप करना छोड़ भूल गया और यहाँ पे थोड़ा आगे निकल गया, कोई बात नहीं। तो आप कैसे करोगे वो मनी मैनेज, मनी को मैनेजमेंट? आप fourth step fifth step martingale पे नहीं जा सकते हो पहले, क्योंकि आपके पास पैसा लिमिटेड है। और जब सेकंड या थर्ड स्टेप पे ही जाओगे तो वहाँ पे अमाउंट इतना बड़ा होता है कि आप वहाँ पे फिर लॉजिक लगा ही नहीं सकते हो। अमाउंट को देख कर ही आप डर जाओगे। सेकंड स्टेप तक चलता भी, जब जैसे ही आप थर्ड स्टेप पे जाओगे तो अमाउंट काफ़ी बड़ा हो जाता है और वो अमाउंट को लेने में ही, ट्रेड लेने में आप डर जाओगे, वो आपका इमोशन वहाँ पे हावी हो जाएगा, वहाँ पे आप लॉजिक लगा ही नहीं पाओगे। तो जो आप जो आपको सिखा रहे हैं, जो बोल रहे हैं ना फोर्थ स्टेप पे विन करो, फिफ्थ स्टेप एक ही ट्रेड तो विन करना है। कई लोग मस्किलिनो मनी मैनेजमेंट सिखा रहे हैं, फिफ्थ पाँच में से एक ट्रेड विन करो बन जाओगे ट्रेडर। अगर ग्रीन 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 जा रहा तो ग्रीन पे ले लो, रेड रेड, बस पाँच में से एक ही तो विन करना। भाई ऐसा नहीं है ट्रेडिंग। पता नहीं लोग ट्रेडिंग को ऐसा शॉर्टकट क्यों बना रहे, इतना क्यों कर रहे लोग ये सब, क्यों प्रमोट कर रहे हैं ऐसी ऐसी चीज़ों को। साइकिल साइकोलॉजी नाम की चीज़ होती है। आपको क्या लगता है फर्स्ट स्टेप जब आप अपना पहला ट्रेड लेते हो वहाँ पे लगता है पाँच, मान लो आप पाँच डॉलर की ट्रेड ले रहे हो, फिफ्थ स्टेप पे आपको पता है कितनी डॉलर की ट्रेड लगने वाली है जब मार्टिंगल लोगे तो। लेकिन जब आप फिफ्थ स्टेप पे लोगे तो पाँच डॉलर का ट्रेड एक सौ साठ डॉलर का लगेगा मार्टिंगल में। तो आपको क्या लगता है, पहले तो उतना पैसा ही नहीं होता कई लोगों के पास, और दूसरा अगर है भी तो वहाँ पे क्या लगता है, वहाँ पे आप ट्रेड लोगे लॉजिक के साथ, आपका दिमाग शांत रहेगा? बिल्कुल नहीं, वहाँ पे केवल इमोशन के साथ फियर में ट्रेड लिया जाएगा और वहाँ पे लॉस ही होगा। तो ये सब मत सोचो कि मुझे पाँच में से एक विन कर जाऊंगा मैं ट्रेडर बन जाऊंगा, नहीं होता ये सब भाई। साइकोलॉजी नाम की चीज़ होती है, आपका दिमाग शांत होना चाहिए, आपको उतना ही रिस्क लेना जिसको आप झेल सको। इसलिए अच्छे से सीखो, प्रॉपर लर्निंग लो, प्रॉपर मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट के साथ ट्रेड करो, फिर आप इजीली ट्रेडर बन जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अब लोअर लो बन चुका है और सेलर भी यहाँ पे काफ़ी स्ट्रांग हो चुके हैं, लेकिन लोअर लो बन चुका है। मैं यहाँ पे कोई कुछ नहीं करने वाला क्योंकि लोअर लो बन चुका है, लोअर हाई कहीं से भी बन सकता है। तो यहाँ पे देखो लोअर लो बन चुका है, अब चांसेस यहाँ से हो सकता है लोअर हाई बन जाए, लेकिन और नीचे चल जाए क्योंकि यहाँ पे कुछ है नहीं, तो मैं यहाँ पे वेट करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक बायर्स कैंडल आए, ठीक है। अब ये बायर्स कैंडल आए हैं, स्ट्रांग हो गया है बायर्स, लेकिन मुझे यहाँ पे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं यहाँ पे क्या करूँ। मतलब मेरे पास कोई यहाँ पे कुछ है नहीं, मैं यहाँ पे क्यों ट्रेड करूँ। अब के लिए मुझे पास कोई लॉजिक नहीं है क्योंकि लोअर हाई में सही में ट्रेड नहीं कर सकता, डाउन की भी कोई लॉजिक नहीं है यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे वेट करूँगा, ठीक है। नेक्स्ट पे अगेन बायर ने खुद को वीक कर लिया है, ठीक है, और इसने वीक से अपने एक टारगेट को भी टच कर लिया है, ठीक है। ये बना हमारा, ये हुआ था हमारा लोअर लो, ये था हमारा लोअर हाई, थोड़ा मैं फिर से ड्रॉ कर देता हूँ। ये हो गया हमारा लोअर लो, ये हो गया हमारा लोअर हाई, ये हो गया लोअर लो, ये हो गया लोअर हाई। यहाँ पे एक टारगेट है, ठीक है, इसने इस विक को टच कर दिया। हो सकता है अगेन ये ऊपर चल जाए बॉडी से अपने टारगेट को टच करने के लिए, हो सकता है यहाँ से हम नीचे चल जाए। नीचे क्यों जा सकता हूँ कि यहाँ पे बायर वीक हो चुके हैं, तो यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे मैं वेट करूंगा जब तक मुझे कंफर्मेशन ना मिले, मैं यहाँ पे वेट करूंगा, ठीक है।
Okay, very strong seller candle, बहुत ही स्ट्रॉन्ग, और प्लस ये मुझे टारगेट से मिल रहा है इतना स्ट्रॉन्ग इनगल्फिंग, क्योंकि देखो यहाँ पे बन रहा है लोअर लो, ये हो गया लोअर हाई, ठीक है। अब यहाँ से देखो यहाँ पे इसने टारगेट को यहाँ पे टच कर दिया था लोअर हाई ने अपने वीक से, ठीक है। तो अब यहाँ से लोअर लो बनने का चांसेस भी था, प्लस बायर वीक हो गया और सेलर इतने स्ट्रांग हो गया है, प्लस सेलर कंटिन्यूअसली तीन कैंडल में स्ट्रांग हो रहे हैं और प्लस सेलर बायर से भी स्ट्रांग हो रहे हैं, और मेरा स्ट्रक्चर भी कह रहा है कि अब यहाँ से ऐसे जाके ऐसे नीचे जाना है, तो सारा फेवर कह रहा है मुझे डाउन के लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इजीली डाउन की ट्रेड लूंगा, लेकिन क्योंकि इसने इस लेवल को ब्रेक किया तो मैं इस ये जो वीक है यहाँ पे एक देखो जोन लगेगा। जोन कैसे लगता है सब कुछ सिखाया जाता है हमारे क्लास में। यहाँ पे देखो ये जोन है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फिर से लगा देता हूँ जोन, मैं फिर से लगा देता हूँ। यहाँ पे हमारा ये जोन है, ठीक है, तो ठीक है। तो मैं इस जोन के ऊपर जाने पे ही ट्रेड करूंगा, ठीक है। जोन के ऊपर जाने पे मैं ट्रेड करूंगा यहाँ पे, ओके। यहाँ पे मैंने क्यों नहीं किया था, क्योंकि देखो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गैप था, जो मैंने बताया भी था कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा गैप है अगर आपको मार्जिन ऑफ सेफ्टी से ट्रेड करना है तो, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा गैप नहीं है तो यहाँ पे हम लोग डाउन की ट्रेड इजीली कर सकते हैं। और प्लस यहाँ पे भी देखो सेम चीज़ हुआ, यहाँ पे वहाँ पे भी सेलर ने बॉडी इंक्रीज करके ब्रेक किया था, यहाँ पे भी बॉडी इंक्रीज करके ब्रेक किया है। वहाँ पे भी बायर वीक थे, यहाँ पे भी बायर वीक हो चुके हैं, और प्लस वहाँ पे लोअर लो के साथ था, यहाँ पे लोअर लो के साथ हम लोग ले रहे हैं, तो यहाँ पे अब हम ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक वीक रेड कैंडल आया और हमारी ये ट्रेड भी विन हुई, ठीक है। तो आप लोग को I hope अभी तक मजा आ रहा होगा आप लोग को अभी तक, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पे हमारी विन हुई, लेकिन अब रेड कैंडल काफ़ी वीक हो चुके हैं, तो अब यहाँ पे अब वेट कर लो आप लोग, क्योंकि वीक हो चुके हैं तो अब कुछ करना ही नहीं है, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट पे बायर कैंडल आया है, बायर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैं वेट करूँगा कि केवल एक बायर के स्ट्रॉन्ग होने से मैं ट्रेड नहीं करता हूँ, क्योंकि ये लोअर हाई है, माइनर वे में, छोटा वाला वे में, छोटा वाले वे में कभी भी एक कैंडल पे नहीं जाना है, ये मैं हम, मैंने कई बार बता रखा है। नेक्स्ट पे अगेन बायर स्ट्रॉन्ग हुए हैं, लेकिन यहाँ पे मेरा स्ट्रक्चर क्या कह रहा है, मेरा स्ट्रक्चर कह रहा है यहाँ पे बन रहा है lower low, lower high, lower low, lower high बना के मार्केट को नीचे जाना है। लेकिन यहाँ पे देखो एक, एक चीज़ लोअर लो छोटा हो गया है, मतलब कि सेलर थोड़े से वीक होते जा रहे हैं। अब लोअर लो यहाँ से थोड़ा छोटा हो रहा है, लेकिन अभी बन रहा है लोअर लो ही, तो अब लोअर हाई बन चुका है, अब इसको नीचे जाना चाहिए यहाँ से, लेकिन ये लोअर हाई काफ़ी स्ट्रांग होते जा रहा है। तो यहाँ पे बहुत कंफ्यूजन चल रहा है मार्केट में, क्योंकि अगर अकॉर्डिंग टू स्ट्रक्चर मार्केट को नीचे ना चाहिए, लेकिन अकॉर्डिंग टू पावर मार्केट ऊपर भी जा सकता है। तो यहाँ पे मार्केट अब कंफ्यूज कर रहा है, तो मैं यहाँ पे वेट करूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये बायर्स कैंडल सीधा लोअर हाई पे क्लोज दे रहे हैं, कैसे मैं बताता हूँ। यहाँ पे ये हो गया हमारा लोअर लो, ये हो गया हमारा लोअर हाई, ये हो गया हमारा लोअर लो। मार्केट को जाना था ऐसे, ठीक है, लेकिन बायर सीधा लोअर हाई पे पहुंच गए। देखो सीधा लोअर हाई पे क्लोज दे रहे हैं, जोन के अंदर ही क्लोज दे रहे हैं, ये जोन है, ठीक है, सीधा जोन पे क्लोज दे रहे हैं लोअर हाई पे। और मैंने मैजिक व्यू वाले बताया था कि अगर सीधा लोअर हाई या हायर लो पे क्लोज दे तो वहां पे बहुत अच्छा रिवर्सल ट्रेड बनती है, ठीक है। और प्लस बायर वीक भी हुए हैं, खुद से हल्का सा वीक भी हुए हैं। तो यहाँ पे मैं ट्रेड करूंगा डाउन की, क्योंकि मुझे लगता है यहाँ से सेलर को आना चाहिए, क्योंकि एक तो यहाँ से जाना था, यहाँ से ही मार्केट को नीचे आना था, लेकिन बायर्स की इतनी हिम्मत कि वो सीधा लोअर हाई पे पहुंच गए, तो यहाँ से तो सेलर कैंडल को आना ही है। तो मैं नेक्स्ट पे डाउन की ट्रेड करूंगा। ओके, तो देखते हैं नेक्स्ट हमारा रिजल्ट। ओके, तो यहाँ पे देखो क्या हुआ, gap down opening, last last देखो यहाँ पे बना रेड ही है, इसको रेड ही कहेंगे। कैसे कहेंगे मैं आपको बताता हूँ। लास्ट कैंडल की क्लोजिंग यहाँ पे हुई और नेक्स्ट कैंडल क्लोजिंग यहाँ पे हुई, तो प्राइस तो डाउन ही गया है, लेकिन इसकी गैप डाउन इतनी ज़्यादा ओपनिंग हो गई, इसलिए ग्रीन कैंडल दिख रहा है, क्योंकि इसने गैप डाउन ओपन दिया है। अगर ये यहाँ से ओपन होता तो ये एक रेड कैंडल बनता, इसलिए हमारा लॉजिक हर जगह काम करता है। लेकिन यहाँ पे इसने गैप डाउन दे दिया तो उसमें हम लोग कुछ कर ही नहीं सकते, ये हमारे हाथ में है नहीं कि गैप डाउन और गैप अप ओपनिंग दे दे तो उसमें हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पे एक छोटा सा ग्रीन कैंडल आ गया। तो अब हम लोग यहाँ पे वेट करेंगे, ठीक है। अगेन एक strong green candle lower high को ब्रेक किया है। अब देखो, अब मेरा स्ट्रक्चर क्या होने वाला है, बहुत ही, अब यहाँ पे इसको ध्यान समझना। Lower low, lower high, lower low, market को जाना था ऐसे, ठीक है, लेकिन ये सीधा चल गया ऐसे, तो यानी कि अब यहाँ से स्ट्रक्चर चेंज हो सकता है। अब यहाँ से ये ऐसे हल्का से नीचे आके मार्केट ऊपर हायर हाई हायर लो बना सकता है। अब ये स्ट्रक्चर चेंज होगा, और ये सब स्ट्रक्चर कैसे चेंज होता है, क्यों होता है, सारा कुछ डिटेल में मैं अपने पहले क्लास में ये सब सिखा देता हूँ। लोग अपने पूरे कोर्स में ये सब नहीं सिखाते, मैं अपने पहले क्लास में सब सिखा देता हूँ। और ऐसा टोटल सिक्सटीन क्लासेज है अलग अलग टॉपिक्स पे, ठीक है। और सिक्सटीन क्लास के बाद भी हम लोग फुल चार्ट रीडिंग करते हैं साथ में स्टूडेंट, तब जाके कोई ट्रेडर बनता है, तब जाके दो मंथ में रिजल्ट निकल रहे हैं इतने सारे स्टूडेंट के। हमारे इतने सारे स्टूडेंट के कैसे रिजल्ट निकल रहे हैं, क्योंकि उन्हें प्रॉपर नॉलेज दिया जा रहा है प्रॉपर गाइडेंस के साथ। अगर आपको ट्रेडिंग सीखनी है, नीचे दो, दो नंबर दिए हुए हैं, उस पर हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो, अब मेरा स्ट्रक्चर मुझे लगता है अगर ये अब यहाँ से मार्केट हल्का नीचे के मार्केट को ऊपर जाना है, क्योंकि स्ट्रक्चर ऐसे था लोअर लो लोअर हाई का, लेकिन अब ये बायर ऊपर को ज़्यादा ऊपर तक चल चुके हैं, तो अब हो सकता है हल्का से नीचे आके मार्केट ऊपर हायर हाई हायर लो बनाने लग जाए, ये अब स्ट्रक्चर हो सकता है, ठीक है। तो अब, अब जब तक फुल कंफर्मेशन नहीं मिलेगा तब तक मैं अब कुछ नहीं करने वाला हूँ, ठीक है।
ओके, बायर यहाँ पे अगेन वीक हो गए। अब वीक हो गया तो अब हो सकता है सेलर आ जाए, हल्का सा नीचे आके फिर ऊपर जा सकते हैं, ठीक है। तो वेट करते हैं। अब देखो यहाँ पे सेलर आया, सेलर का काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल। अब देखो लोग यहाँ पे क्या गलती कर सकते हैं, देखो मार्केट डाउन ट्रेंड है, लोग बोलेंगे इनगल्फिंग है, डाउन की ट्रेड करो। इनगल्फिंग मेजर डाउन है, लेकिन स्ट्रक्चर क्या है, स्ट्रक्चर अब अप की हो सकती है। स्ट्रक्चर क्यों अप की हो सकती है, क्योंकि lower low lower high lower low बन रहा था, इसको बनाना था लोअर हाई, लेकिन ये लोअर हाई नहीं बनाया, सीधा लास्ट लोअर हाई तक पहुंच चुका है। क्योंकि हर बार देखो कैसे होता है, लोअर लो लोअर हाई ऐसे बनता है, लोअर लो लोअर हाई, लेकिन ये सीधा लोअर हाई तक पहुंच गया, तो यानी कि हो सकता है ये ऐसे हल्का सा नीचे आएगा, ऐसे हल्का सा नीचे आके ऐसे ऊपर चल जाएगा। अब ये हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अभी भी वेट करने वाला हूँ जब तक मुझे फुल कंफर्मेशन नहीं मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट पे अगेन सेलर आए और सेलर यहाँ पे वीकनेस के साथ देखो सेलर यहाँ पे इस सपोर्ट लेवल पे क्लोज दे रहे हैं, यहाँ पे ये सपोर्ट लेवल है, ठीक है। यहाँ पे सेलर ने वीकनेस के साथ क्लोज दिया, सपोर्ट लेवल यहाँ पे बैठ रहा है मेरा थोड़ा, ठीक है, सपोर्ट लेवल पे। और प्लस देखो मैं हमेशा कहता हूँ रिवर्स की ट्रेड लेनी है, स्ट्रक्चर पावर ये सब मिलाकर। सेलर देखो वीक हो गए, पहला पॉजिटिव पॉइंट। दूसरा structure is the main, lower low lower high lower low, सीधा लोअर हाई पे पहुंच चुके थे, तो यानी कि मुझे लगा था अब यहाँ से स्ट्रक्चर चेंज हो सकती है। और मैंने कहा था कि यहाँ से रिवर्स हो सकता है मार्केट, यहाँ से मार्केट ऊपर जा सकता है, स्ट्रक्चर यही कह रहा है कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाना चाहिए। और प्लस सेलर उसी लेवल पे क्लोज दे रहे हैं वीकनेस के साथ, यहाँ पे सपोर्ट लेवल है, तो यहाँ पे मैं अब मैं रिवर्स की ट्रेड करूंगा क्योंकि मेरा स्ट्रक्चर का नॉलेज यही कह रहा है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे हमारी विन हुई। अब मेरे अकॉर्डिंग यहाँ से मार्केट हायर हाई बनाने जाएगा, यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग बायर कैंडल आए हैं, तो नेक्स्ट पे मैं अगेन अप की ट्रेड करूंगा, ठीक है, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग अब मार्केट को यहाँ से हायर हाई, अब यहाँ से स्ट्रक्चर चेंज होने वाला है, यहाँ से अब ऐसे ही बना, अब यहाँ से मार्केट को ऐसे जाना चाहिए, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। तो यहाँ पे अगेन हमारी ट्रेड विन हुई। तो I hope आप लोग को मज़ा आ रहा होगा। तो मैं अब यहाँ पे यहाँ पे इसको रोकता हूँ, ठीक है, क्योंकि अब काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया, वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, तो मैं अब इसको स्टॉप करता हूँ यहाँ पे। I hope जो भी मैंने आपको समझाया आज स्ट्रक्चर के बारे में, हाई ये स्विंग हाई के बारे में, या फिर लेवल ब्रेकआउट के बाद कैसे हमें मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेना, और मैंने आपके सामने एक एक कैंडल को रीड किया, स्ट्रक्चर चेंज होते हुए कैसे मैंने यहाँ पे ट्रेड ली, ये सब कुछ मैंने बताया। तो I hope आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी हो, काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे सीखने को मिला है। अगर सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। अगर आपको हमारे स्टूडेंट्स के रिजल्ट को देखना है तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन करके देख सकते हो। प्लस आप हमारे आपको हम ये जानना है कि हम लोग अपने एडवांस कोर्स में क्या-क्या पढ़ाने वाले हैं और हम लोग कैसे अपने स्टूडेंट को गाइड देते हैं, उनके कैसे प्रैक्टिस को चेक करते हैं, तो वो सब के लिए आप हमारे एडवांस कोर्स टॉपिक वाले वीडियो को देख सकते हो। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और कमेंट में भी डाल दूंगा, ठीक है।
बाकी अगर आपको हमसे ट्रेडिंग सीखना, आप ट्रेडिंग को लेकर एक्चुअली में सीरियस हो तो आप जो नीचे दो नंबर व्हाट्सएप पे दिए हुआ, आप उस पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। आपको A to Z full price action candlestick psychology सिखाएंगे। जैसे मैं कैंडल को रीड करूँ, आप भी ऐसा रीड करने लगोगे केवल दो मंथ के अंदर। बस शर्त है मुझे आपका फुल सीरियस और कमिटमेंट चाहिए, ठीक है। बाकी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए कीप लर्निंग, कीप ग्रोइंग।